Dhanteras 2023 Dhanteras पर करे इन चीजों का दान, धनधान्य से भरा रहेगा घर। Dhanteras 2023 धनतेरस पर सोने और चांदी के आभूषण खरीदने का महत्व होता है। इस दिन खरीदारी करने से माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। साथ ही धनतेरस के दिन कुछ चीजों का दान करने जीवन भर धनधान्य की कमी नहीं होती है। Dhanteras 2023 धनतेरस का पर्व कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को मनाया जाता है। इस साल 10 नवंबर को धनतेरस है। इस दिन लोग अपने घरों की सफाई और सजावट करते हैं। धनतेरस के पावन मौके पर भगवान धन्वंतरी, मां लक्ष्मी और कुबेर देव की पूजा की जाती है। विशेष रूप से धनतेरस पर सोने और चांदी के आभूषण और बर्तन खरीदने का महत्व होता है। इस दिन खरीदारी करने से माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। साथ ही धनतेरस के दिन कुछ चीजों का दान करने जीवन भर धनधान्य की कमी नहीं होती है। चलिए जानते हैं धनतेरस के दिन किन चीजों का दान करना चाहिए। सोना धनतेरस के दिन सोना की खरीदारी के अलावा सोने का दान करना भी शुभ माना जाता है। सोने का दान करने से व्यक्ति को आर्थिक स्थिरता मिलती है और घर में मां लक्ष्मी का वास होता है। चांदी धनतेरस पर सोने के अलावा चांदी का भी दान करना शुभ होता है। ज्योतिष के अनुसार चांदी का दान करने से व्यक्ति को लाभ होता है और कामयाबी प्राप्त होता है। वस्त्र धनतेरस के दिन किसी जरूरतमंद व्यक्ति को वस्त्र का दान करें। इस दिन वस्त्र का दान करना बहुत शुभ माना जाता है। अन्न धनतेरस के शुभ अवसर पर अन्न का दान करने से करने से धन की देवी मां लक्ष्मी अत्यंत प्रसन्न होती है और व्यक्ति पर उनकी कृपा बनी रहती है। घी शास्त्रों के अनुसार धनतेरस के दिन घी का दान करना भी उत्तम माना जाता है। इस दिन घी का दान करने से आर्थिक संपत्ति, समृद्धि और खुशहाली की प्राप्ति होती है। धनतेरस के दिन भूल से भी न खरीदे ये चीजें, झेलनी पड़ सकती है आर्थिक तंगी। लोहा।
धनतेरस के दिन लोहा या लोहे से बनी वस्तुएं घर लाना शुभ नहीं माना जाता है। ज्योतिष के अनुसार यदि आप धनतेरस के दिन लोहे से बनी कोई भी वस्तु घर लाते हैं तो घर में दुर्भाग्य का प्रवेश हो जाता है और ये शुभ फल नहीं देता है। एल्यूमिनियम और स्टील। धनतेरस पर एल्यूमिनियम या स्टील की वस्तुएं न खरीदें। मान्यता है कि स्टील या एल्यूमिनियम से बने बर्तन या अन्य कोई सामान खरीदने से मां लक्ष्मी रूठ जाती है और घर में दरिद्रता का वास होता है। प्लास्टिक। धनतेरस के दिन प्लास्टिक की वस्तुएं भी नहीं खरीदनी चाहिए। ज्योतिष के अनुसार यदि आप धनतेरस के दिन घर में कोई भी प्लास्टिक की चीज लेकर आएंगे तो इससे धन के स्थायित्व और बरकत में कमी आ सकती है। कांच। धनतेरस के शुभ अवसर पर शीशे या कांच की बनी चीजें भी बिल्कुल नहीं खरीदनी चाहिए। शीशे या कांच का सीधा संबंध राहु से होता है। मान्यता है कि यदि घर में राहु प्रवेश कर जाए तो इससे तरक्की रुक जाती है। चीनी मिट्टी से बनी चीजें। ज्योतिष के अनुसार धनतेरस के दिन चीनी मिट्टी या बोन चाइना की कोई भी वस्तु नहीं खरीदनी चाहिए। ये चीजें घर में आने वाली बरकत में बाधा डालती हैं। धनतेरस पर खरीदते हैं ये दस शुभ वस्तुएं, जाने क्यों। एक, सोना। इस दिन सोने के आभूषण खरीदने की परंपरा भी है। सोना भी लक्ष्मी और बृहस्पति का प्रतीक है, इसलिए सोना खरीदे। दो, चांदी। इस दिन चांदी खरीदने का प्रचलन भी है। कुछ लोग चांदी के सिक्के खरीदते हैं। इन सिक्कों पर माता लक्ष्मी और कुबेर की आकृति बनी होती है। तीन, बर्तन। इस दिन पुराने बर्तनों को बदलकर यथाशक्ति तांबे, पीतल, चांदी के गृहोपयोगी नवीन बर्तन खरीदते हैं। पीतल के बर्तन लक्ष्मी और बृहस्पति के प्रतीक हैं। अत इस दिन सोना नहीं खरीद पा रहे हैं तो पीतल के बर्तन जरूर खरीदे। चार, धनिया। इस दिन जहां ग्रामीण क्षेत्रों में धनिये के नए बीज खरीदते हैं, वहीं शहरी क्षेत्र में पूजा के लिए साबुत धनिया खरीदते हैं।
इस दिन सूखे धनिया के बीज को पीसकर गुड़ के साथ मिलकर एक मिश्रण बनाकर नैवेद्य तैयार करते हैं। पाँच, नए वस्त्र। इस दिन दीपावली पर पहनने के लिए नए वस्त्र खरीदने की परंपरा भी है। छह, लक्ष्मी गणेश की मूर्ति। इस दिन दीपावली पूजन हेतु लक्ष्मी और गणेश जी की मूर्ति या चित्र खरीदते हैं और इसी दिन धन्वंतरी की पूजा हेतु उनकी मूर्ति या चित्र भी खरीदते हैं। सात, खिलौने। इस दिन बच्चों के लिए खिलौने भी खरीदे जाते हैं। बच्चों का मन खुश रखने से घर में सकारात्मक माहौल बनता है। आठ, खील बताशे। इस दिन पूजा की सामग्री के साथ ही खील बताशे आदि भी खरीदे जाते हैं। यह घर में खुशियां लाते हैं। नौ, गोमती चक्र और कोड़ियां। इस दिन बच्चों की सुरक्षा के लिए गोमती चक्र और धन समृद्धि बढ़ाने के लिए कोड़ियां खरीदते हैं। दस, झाड़ू। इस दिन झाड़ू खरीदना बहुत ही शुभ माना जाता है। इसे वर्ष भर के लिए घर से नकारात्मक ऊर्जा बाहर निकल जाती है। इसके अलावा दीपक, दक्षिणवर्ती शंख, कमलगट्टे या रुद्राक्ष की माला, धार्मिक साहित्य, औषधि, नमक, नया वाहन या नया घर भी खरीदा जाता है। धनतेरस 2023 10 नवंबर को धनतेरस शुभ योग में खरीदारी का मुहूर्त। धनतेरस शुभ मुहूर्त फॉर शॉपिंग 2023 हिंदू पंचांग के अनुसार कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि पर धनतेरस का पर्व मनाया जाता है। धनतेरस से दिवाली पर्व की शुरुआत हो जाती है। धनतेरस पर सोने चांदी के आभूषण और बर्तन खरीदने की परंपरा होती है। धनतेरस को साल भर में पड़ने वाले सभी श्रेष्ठ मुहूर्तों में से एक माना जाता है। धनतेरस पर शुभ कार्य करने और शुभ खरीदारी करना बहुत ही शुभ माना जाता है। धनतेरस पर सोने चांदी के आभूषण और बर्तन खरीदने की परंपरा होती है। इसके अलावा धनतेरस पर कार, बाइक, जमीन जायदाद और कपड़े की खरीदारी करना शुभ माना जाता है। आइए जानते हैं धनतेरस की तिथि, महत्व और शुभ खरीदारी करने का मुहूर्त के बारे में विस्तार से।
Dhanteras 2023 शुभ तिथि। वैदिक पंचांग के मुताबिक हर साल कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि पर धनतेरस का त्योहार मनाया जाता है। इस वर्ष कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि 10 नवंबर को दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट से आरंभ हो जाएगी। इस त्रयोदशी तिथि का समापन 11 नवंबर को दोपहर शून्य एक बजकर सत्तावन मिनट पर होगा। उदया तिथि के आधार पर धनतेरस का पर्व 10 नवंबर शुक्रवार को प्रदोष काल में मनाया जाएगा। धनतेरस पर सोना चांदी खरीदने का शुभ मुहूर्त। धनतेरस पर बर्तन और सोने चांदी के आभूषण की खरीदारी करना बहुत ही शुभ माना जाता है। वैदिक पंचांग की गणना के मुताबिक धनतेरस पर बर्तन और सोने चांदी के अलावा वाहन, जमीन जायदाद के सौदे, लग्जरी चीजें और घर में काम आने वाले अन्य दूसरी चीजों की खरीदारी करना शुभ माना जाता है। धनतेरस पर शुभ मुहूर्त में खरीदारी करना अच्छा माना जाता है। 10 नवंबर को दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट से लेकर अगले दिन यानी 11 नवंबर की सुबह तक खरीदारी करने का शुभ मुहूर्त है। धनतेरस पर सोना चांदी और बर्तन क्यों खरीदे जाते हैं? शुक्रवार 10 नवंबर 2023 धनतेरस है और इस दिन से दीपावली की शुरुआत हो जाती है। धनतेरस पर ही भगवान धन्वंतरी समुद्र मंथन में अमृत कलश लेकर प्रकट हुए थे। इस कारण से धनतेरस पर बर्तन और सोने चांदी के सिक्के और आभूषण खरीदने की परंपरा है। भगवान धन्वंतरी को देवताओं के वैद्य और आयुर्वेद का जनक माना जाता है। धनतेरस पर सोने चांदी के सिक्के, गहने और बर्तन के आदि की खरीदारी करना शुभ माना जाता है। इसके अलावा धनतेरस पर भगवान कुबेर और माता लक्ष्मी की पूजा और मंत्रोच्चार किया जाता है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो कृपया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। कमेंट में जय मन लक्ष्मी लिखना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।